नमस्कार दोस्तों तो दोस्तों कैसे हैं आप सब? तो दोस्तों जैसा कि आप लोगों को पता है कि ESIC के तरफ से यूडीसी और स्टेनोग्राफर का स्किल टेस्ट का डेट आ चुका है, है ना। तो आप लोग इसका तैयारी अच्छा से कर रहे होंगे। तो इसी क्रम में आज आपको बताएंगे कि ESIC UDC का स्किल टेस्ट आप आसानी से कैसे qualify कर सकते हैं। ओके, क्योंकि इसमें मेरा एक्सपीरियंस है और इसका स्किल टेस्ट हमने दिया भी है, तो इसलिए सोचे कि थोड़ा आपको इसके बारे में गाइड कर दूं और अच्छा से बता दूं, क्योंकि बहुत सारे दोस्तों जो नए होंगे उनको पता नहीं होगा कि किस तरह से स्किल टेस्ट होगा और qualify करेंगे या नहीं करेंगे। सब कुछ आपको अच्छा से बता दे रहे हैं, जो आपके मन में जो भी डाउट होगा वो एकदम जो है क्लियर हो जाएगा और आप लोग इसका स्किल टेस्ट एकदम आसानी से qualify कर सकते हैं, ज़्यादा ये टफ नहीं है। ओके, हाँ, तो आइए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। और आप लोग यदि मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और आप वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। ओके, तो दोस्तों चलिए आपको अच्छा से सब कुछ इसमें बता दे रहे हैं और ये भी बताएंगे कि आप क्या करें जो आप आसानी से qualify कर जाइएगा। ओके, तो सबसे जो पहला बात है दोस्तों कि डेट तो आपको पता चल ही चुका है कि ये जो है सत्ताईस अगस्त को आपका ये होगा, स्टेनोग्राफी टेस्ट होगा जो स्टेनोग्राफर का होंगे उनके लिए, और 28 अगस्त को आपका ये यूडीसी का होगा स्किल टेस्ट, है ना। तो ये आपका दिया हुआ है डेट है और इसी डेट को आप लोग कंफर्म रहिए, कोई मतलब ज़्यादा ये आगे पीछे होने वाला नहीं है, इसी डेट में आपका हो जाएगा। ओके, और अब आइए चलते हैं मुद्दे की बात पे। दोस्तों ये आपका इसका जो है पैटर्न है स्किल टेस्ट का, है ना, और इसी के अकॉर्डिंग आपका स्किल टेस्ट लिया भी जाएगा। तो आप लोग सबसे पहले ये जान लें कि इसका कितना कितना स्कोर है और आपको इसमें से क्या पे अच्छा से ध्यान देना होगा। जो लोग ये नए होंगे, जिनको पावर पॉइंट पे अच्छा से काम नहीं आता होगा करने के लिए, जिनको एक्सेल पे अच्छा से नहीं आता होगा करने के लिए, तो आ, उनके लिए हम एक एकदम अच्छा सा उपाय बताएंगे जो आप एकदम जो qualify कर जाइएगा आसानी से। ये आपका पावर पॉइंट से दस नंबर का पूछेगा, आपको जो ये स्लाइड बनाना पड़ेगा, दो स्लाइड, है ना। और एम एस वर्ड से आपको ट्वेंटी नंबर का आएगा और उसके बाद आपका एक्सेल से भी पूछेगा ट्वेंटी नंबर का, है ना। ये आपका क्या है, स्कोरिंग रहेगा, मतलब ये इस तरह करके। और इसमें जो qualify जो करना है उसके लिए आपको चाहिए कितना, सेवनटीन मार्क्स ओनली, है ना। और आपका जो टोटल कितना नंबर का है, पचास नंबर का, और टाइम कितना है, आधा घंटा का। तो अभी तो आपको लग रहा होगा कि आधा घंटा का टाइम है, लेकिन उस टाइम जब आप ये स्किल टेस्ट दीजिएगा तो आपको लगेगा कि आधा घंटा आपके लिए कम पड़ गया, है ना। तो आपको इसमें क्या करना है कि सिर्फ qualify होना है, इसका स्कोर तो आगे कोई मायने नहीं रखने वाला है। तो qualify करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा कि मतलब जैसे आपको सिर्फ टाइपिंग आती है, है ना, आपको ये सिर्फ ये टाइपिंग आती है और एक्सेल में आप थोड़ा क्या है ढीले हैं, आप थोड़ा पावर पॉइंट में क्या है उतने आप मतलब जैसे जल्दी से नहीं कर पाते हैं, अभी आप जैसे नए नए सीख रहे हैं, तो आप क्या करें, ज़्यादा ध्यान आप इस पे दें, इस पे ये वर्ड पे, एम एस वर्ड पे आप अच्छा सा ध्यान दें, ज़्यादा से ध्यान दें। और आपको वो ये सिंपल क्वेश्चन भी दिखाएंगे जो आपका ESIC के वेबसाइट पे दिया हुआ है, और हंड्रेड परसेंट उसी टाइप का क्वेश्चन, मतलब जैसे उसी टाइप से आपका पूछा जाता है आपके ये स्किल टेस्ट एग्जाम में भी। ओके, तो आपको ये qualify करने के लिए कितना नंबर चाहिए? सत्रह नंबर, सेवनटीन। और ये वर्ड के लिए एम एस वर्ड में आपको कितना नंबर दे रहा है? ट्वेंटी, है ना। तो आप सिर्फ एम एस वर्ड में अच्छा से काम आप यदि कर देते हैं, वो जो फॉर्मेट देगा वो आप एकदम मतलब हूबहू आप छाप देते हैं, आप हो गए qualify. आप यदि अच्छा से पावर पॉइंट नहीं बना पाए, ये जो है स्लाइड आप नहीं बना पाए, आप एम एस एक्सेल में जो फार्मूला वाला दिया होगा एक जो भी मतलब चार्ट देगा, आप वो यदि नहीं बना पाए, आप सिर्फ एम एस वर्ड का जो भी आपका देगा टाइप करने के लिए, है ना, ये आप सिर्फ जो सीधा सीधी टाइप नहीं करना होता है, उसमें आपको देगा कि कोई ये बोल्ड कर देगा, आपका जो है किसी का फॉन्ट रखेगा छोटा, किसी का बड़ा, तो आपको सब कुछ पे ध्यान जो है देते हुए टाइप आपको करना पड़ेगा, फॉर्मेटिंग भी आपको करना पड़ेगा, है ना। तो हम ये कह रहे हैं कि ये जो आधा घंटा का है टाइम, आप यदि पंद्रह मिनट भी इस आप एम एस वर्ड पे यदि दे देते हैं और अच्छा से आप यदि कर देते हैं, उसमें आप यदि कोई भी गलती नहीं करते हैं, है ना, आपको टाइपिंग आता है और थोड़ा फॉन्ट छोटा बड़ा इटैलिक स्पेस ये सब आपको अच्छा से करने आ रहा है, तो आप ओनली एम एस वर्ड के आ, आप जो भी उसका फॉर्मेट होगा क्वेश्चन को आप ये टाइप करके आप छाप करके आप आसानी से qualify कर सकते हैं। ओके, आप इसको देखिए, ये इतना जो मैटर जो लिखा हुआ है ये आपका क्या है, थोड़ा जो है बोल्ड कर दिया, ये क्या कर दिया है, बोल्ड कर दिया है, है ना, यहाँ पे ब्रैकेट दिया है, तो आपको ऐसे ही छाप देना है बस। आपको अब इस तरह से छापने आना चाहिए। अब आपको ये तो आना ही चाहिए कि बोल्ड कैसे होगा, है ना, ये आपका जो है ये टेबल कैसे बनेगा, ये तो आपको आना ही पड़ेगा, है ना। आपको यदि ये नहीं आता है बनाने के लिए तब तो फिर जो दिक्कत हो जाएगी ना। आपको सिर्फ छापना आना चाहिए एक्सेल में, पावर पॉइंट में और वर्ड में। आपको जो पेज देगा आप मतलब हूबहू छाप दीजिए, आपको पचास में पचास नंबर मिल जाएगा। लेकिन जो लोग अभी नए होंगे उनको एक्सेल पे काम नहीं करने आता होगा, आपको पावर पॉइंट पे अच्छा से काम नहीं करने आता होगा, तो आप जो है सिर्फ वर्ड पे ध्यान दें, ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान दें। और आप यदि अच्छा से टाइप कर देते हैं जैसा मैटर देगा पेज पे, तो आपको आसानी से आप जो है इसमें qualify कर सकते हैं। ओके, तो दोस्तों आए और अब आपको बताते हैं कि इसका जो है सिंपल क्वेश्चन कैसा दिया हुआ है और आपको किस तरह से प्रैक्टिस करना होगा। ओके, तो दोस्तों सिंपल सा फंडा qualify करने के लिए क्या, एम एस वर्ड के टाइपिंग पे आप जो है ध्यान दीजिए। दोस्तों ये जो है स्किल टेस्ट का सिंपल पेपर है, तो आइए आपको दिखाते हैं। दोस्तों ये आपका पावर पॉइंट का है, जो कि कितना नंबर का है, दस नंबर का है। ओके, तो आपको इस तरह से पावर पॉइंट बनाना पड़ेगा, आपको जो है स्लाइड बनाना पड़ेगा दो, है ना। तो और इसमें आपको जो है डाटा फिल करना होगा, है ना। ये जैसा आपको यहाँ पे दिख रहा है उसी तरह का आपको भी बनाना पड़ेगा, है ना। और फिर जब टाइप मतलब जैसे प्रिंट होके आए तो आपका ऐसा ही जो दिखेगा आपका, है ना। तो आप लोग भी अच्छा से जो पेज पे दिया हुआ है आपका सैंपल पेपर, इसी के अकॉर्डिंग आप अपना जो है प्रैक्टिस करें ज़्यादा से ज़्यादा तो अच्छा रहेगा, है ना। और इसी तरह के आपके आएंगे क्वेश्चन और कुछ मतलब अलग नहीं आता है। आप जो ज़्यादा मतलब ध्यान दें इस पर, आप ये जो है वर्ड पे, यहाँ पे देखिए एम एस वर्ड पे आप लोग अच्छा से ध्यान दें, ये जो है ट्वेंटी नंबर का है और जिनका भी एक्सेल और पावर पॉइंट उतना अच्छा नहीं है, आप सिर्फ एम एस वर्ड पे ध्यान दें और आपको हूबहू ऐसे ही छापना होगा, है ना। इसमें जो चीज़ दिया हुआ है एम ऑफ एजुकेशन, तो आपको भी ऐसे ही लिखना पड़ेगा। इसका साइज क्या रखना पड़ेगा, ट्वेंटी, तो आपको इसका भी साइज आपको ट्वेंटी ही रखना पड़ेगा। तो ये सब चीज़ आपको ध्यान देना होगा। समझ में आ गया ना? हाँ, अब यहाँ पे ट्वेंटी है और आप यहाँ पे रख दिए एट्टीन साइज, तो फिर आपका गड़बड़ हो गया। तो फिर इसके लिए आपका जो नंबर काट लिया जाएगा। मतलब ऐसा नहीं होगा कि आपको पूरा का पूरा जो कट कर दिया जाएगा, नहीं, आपका इसके आधार पे वो लोग अपना जो है नंबर करते हैं डिसाइड कितना नंबर जो है काटा जाए, है ना, वर्ड के हिसाब से करते हैं या क्या भी, वो अपने जो हिसाब से आपका जो है नंबर डिडक्ट करेंगे। लेकिन आपको ये जो ट्वेंटी लिखा है तो इसका आपको फॉन्ट ट्वेंटी ही रखना पड़ेगा, है ना। ये आ गया, समझ में आ गया। और ये आपका जो एलिमेंट कैसे रखना है, तो ये सेंटर में रखना है, ना ही जो लेफ्ट रखना है, ना ही आपका राइट रखना है, सीधा जो है सेंटर में कर देना है। समझ में आ गया ना। और उसके बाद आपको ये, ये मतलब यहाँ से जो टाइप करना है, इसका साइज आपका जो है ट्वेल्व रखना है और इसमें सिंगल लाइन जो स्पेस है, मतलब जैसा रहता है जनरली वैसा रहेगा। और ये मतलब जैसे किस साइड रहेगा तो लेफ्ट साइड रहेगा, है ना। यहाँ पे जो देख रहे हैं लेफ्ट एलिमेंट है, मतलब जैसे ये स्टार्ट होता है आपका टाइपिंग वैसे ही रहेगा। तो इसमें आपको कुछ भी नहीं करना है, आपको सीधा जो है टाइप कर देना है। ये आपका सिर्फ रहेगा सेंटर में, है ना। आप आपका जो इधर मतलब लिखा भी रहेगा कि आपको ये करना क्या है, आपको अपने मन से नहीं करना है, इधर जो आपका लिखा रहेगा वही आपको करना है, है ना। आपका और अभी इसमें दे दिया कि बारह, और उसमें आपको यदि दे देगा कि चौदह साइज का रखना है, सोलह साइज का रखना है, तो आपको उतना ही रखना पड़ेगा, है ना। तो आप लोग सिंपल सा फंडा इतना जो है टाइप कर लीजिएगा और इसको फिर जो है सेलेक्ट करके जो भी साइज का बोलेगा आप उतना जो साइज मतलब आसानी से कर सकते हैं, है ना। तो आप लोग इस पर अच्छा से ध्यान दीजिए। ये आपका बोला है दस रहेगा साइज का रहेगा, है ना। तो आपको भी यह दस साइज में रखना है और इसको करना है जस्टिफाई में रखना है। तो इसको आप लोग सेलेक्ट जो करके कंट्रोल कर दीजिएगा जे, तो हो जाएगा जस्टिफाई। समझ में आ गया ना। और इसका जो स्पेस है वो आपको डबल लाइन ये स्पेस इसमें बोल रहा है कि रखना पड़ेगा, तो इसको आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। और सिंपल सा फंडा है, आप पैराग्राफ सेटिंग होता है जाइएगा उसमें, उसमें आपका रहता है आ, वन लाइन ये स्पेस जो मतलब डबल लाइन जो है वन पॉइंट फाइव करके रहता है, वो आप एक बार सिर्फ जो सेलेक्ट करके कर दीजिएगा, ये आपका उतना स्पेस का हो जाएगा। तो आपको ये सब चीज़ सीखना होगा, तो आप इस पे जो ज़्यादा ध्यान दीजिए, अच्छा से सीख लीजिए कैसे होगा, है ना। कीबोर्ड शॉर्टकट सब क्या है वो, वो सब आप अच्छा से सीख लीजिए। आपको यदि नहीं आता है तो किसी भी टीचर से जाके आ, मतलब जैसे कोई आ, इसका जैसे कि D C A D C A सब जो करवाते हैं उनसे जाके थोड़ा सा हेल्प जो दस दिन का हेल्प आप जो ले लीजिए, उनसे बोलिए सर हमको ये ये जो सिखा दीजिए, और आप लोग अच्छा से प्रैक्टिस करिए। और यदि आपको पहले से पता है तो बस आप अच्छा से प्रैक्टिस करिए। और उसके बाद आपका इधर जो है मतलब एक्सेल का दिया हुआ है, मतलब एक्सेल में भी आप लोग कर सकते हैं, जो भी आपको आता है तो आप अच्छा से तीनों पे करें प्रैक्टिस। आपको यदि एक्सेल पावर पॉइंट अच्छा से नहीं आता है तो थोड़ा थोड़ा ध्यान दें, मतलब हल्का भी कुछ भी आप जो है टेबल भी सिर्फ जो ये बना दीजिएगा तब भी एक दो नंबर जो मिल जाएगा। ओके, तो आप लोग अच्छा से ध्यान दें और ये सेवेंटीन नंबर जो लाना टफ नहीं है, एकदम ईजी है, एकदम ईजी। ओके, हाँ, तो आसानी से आ जाएगा। और आपको यदि कुछ भी पूछना है तो कमेंट्स करके पूछें, आपको रिप्लाई देने का कोशिश करेंगे। तो होप सो दोस्तों कि आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी और जो लोग ज़्यादा टेंशन में होंगे आप लोगों का टेंशन जो है दूर हो गया होगा कि इसको आसानी से qualify कैसे किया जा सकता है। ओके, तो दोस्तों मिलते हैं एक अच्छा से न्यू वीडियो लेकर, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।